अब भाई मुझे जब कल से ये पता था कि आज मुझे Deadpool & Wolverine देखने जाना है तो मुझे कल रात में नींद नहीं आई, और आज जब मैं मूवी देखकर अभी घर वापस आ गया हूँ तो अंदर इतना कुछ है आपको बताने को कि समझ में नहीं आ रहा है कैसे बताऊं। तो चलो एक ऑफिशियल स्पॉइलर वार्निंग के साथ वीडियो कर लेते हैं स्टार्ट। If आपने मूवी अभी नहीं देखी है एंड आपको स्पॉइलर नहीं चाहिए then ये वीडियो यहीं पर छोड़ दो, लेकिन अगर आपने मूवी देख ली है तो चलो आ जाओ यार शुरू करते हैं। ढेर सारे एमसीयू, एक्समैन, फॉक्स के कैमियो से लेकर पोस्ट क्रेडिट वगैरह सब कुछ कवर करेंगे इस वीडियो में। सो इस मूवी में Deadpool का कुछ ऐसा मानना है कि उसकी कहीं कोई औकात नहीं है। वो नौकरी ढूंढने जाता है तो उसे नौकरी नहीं मिलती, और वो हीरो बनना चाहता है तो वो हीरो नहीं बन पाता। एक्समैन वाली टीम से तो वो पहले ही रिजेक्ट किया जा चुका है, और अब Deadpool & Wolverine में जब वो एवेंजर बनने के लिए अप्लाई करता है हैप्पी होगन के पास, जी हाँ वो जाता है हैप्पी होगन के पास और एवेंजर बनने के लिए अप्लाई करता है। लेकिन हैप्पी बेसिकली यहाँ पर Deadpool को मना कर देता है कि तुम एवेंजर मटेरियल नहीं हो भाई, तुम एवेंजर बनने के लायक नहीं हो, पहले तुम खुद पर थोड़ा काम करो, ब्ला ब्ला ब्ला। और फिर वो Deadpool को टहलाकर अपने यहाँ से भगा देता है। यहाँ तक बात आ जाती है। उसके बाद Deadpool एक नॉर्मल सी जॉब कर रहा होता है और फाइनली उसके बर्थडे के दिन जब उसकी पूरी फैमिली एंड फ्रेंड्स इकट्ठा होते हैं, बेसिकली उसके फ्रेंड्स ही उसकी फैमिली है, तो उसके बर्थडे में जो शॉट हमें ट्रेलर में दिखाया गया था वहां पर टीवीए वाले आते हैं और उसे कर लेते हैं किडनैप, जहां से फिर वो उसे ले जाते हैं टीवीए में पैराडॉक्स के सामने। अब ये पैराडॉक्स कौन है, ये क्या करता है और इसने Deadpool को क्यों उठाया, तो सुनो। Deadpool का जो यूनिवर्स है वो धीरे धीरे खत्म हो रहा है। कितना धीरे? वेल, कुछ हजार सालों में Deadpool का यूनिवर्स खत्म होने वाला है और पैराडॉक्स का काम है Deadpool के यूनिवर्स को खत्म होते हुए देखना, जिसके लिए उसको हजारों सालों तक, मतलब लिटरली हजारों सालों तक इंतजार करना पड़ सकता है। लेकिन पैराडॉक्स को इंतजार करना पसंद नहीं, इसीलिए उसने सोचा क्यों ना एक तीर से दो शिकार कर लिए जाए, Deadpool के यूनिवर्स को चुटकी में खत्म भी कर दिया जाए और Deadpool को अपना एक तरह से गुलाम भी बना लिया जाए। सो, पहले तो वो Deadpool को उठा लेता है, उसके बाद वो Deadpool को एवेंजर्स की कुछ अलग-अलग फुटेज दिखाता है और इसमें यहाँ पर एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट शॉट था ये फुटेज दिखाने वाले सीन में। मैंने ये आपको पहले भी बताया था, इस मूवी में थॉर का कैमियो हुआ है और भाई मैंने चेक किया, मतलब कोई भी, कोई भी छोटे से लेकर बड़ा क्रिएटर इसके बारे में बात नहीं कर रहा है। ये शॉट कुछ ही सेकंड्स का था, मतलब मुश्किल से पाँच सेकंड का रहा होगा, जिसमें थॉर, अ, Deadpool को देखकर रो रहा होता है, एक्चुअल में रो रहा होता है, और ये शॉट इसी टीवी में चल रहा होता है। अब पता नहीं है फ्यूचर से था कि पास्ट से था, लेकिन ये देखकर मैं चौंक गया था कि क्या ये Deadpool का फ्यूचर हो सकता है, क्या ये उसके सीक्रेट वॉर से कनेक्शन को इंडिकेट करता है। और जैसे ये फुटेज चलती है Deadpool तुरंत पैराडॉक्स से पूछता है कि भाई ये थॉर मुझे देखकर क्यों रो रहा है, तो पैराडॉक्स वहां पर फिर जो है तुरंत ही वो फुटेज हटवा देता है, बंद करा देता है। इसके बाद पैराडॉक्स थोड़ा Deadpool के तेल लगाता है, बेसिकली उसको अपनी चिकनी चुपड़ी बातों में फंसाता है, उसके लिए बढ़िया एक नई ड्रेस सिलवाता है, नया सूट सिलवाता है बेसिकली। और फिर जब Deadpool एकदम खुश हो जाता है इतनी खातिरदारी से, तब फिर पैराडॉक्स उसके ऊपर बॉम्ब गिराता है कि भाई देखो ऐसा है, इतनी तुम्हारी खातिरदारी मैंने इसलिए की है क्योंकि बेसिकली मैंने तुम पर एहसान किया है, तुम्हारा यूनिवर्स हो रहा है धीरे धीरे खत्म और मैंने तुम्हें तुम्हारे यूनिवर्स से निकालकर तुम्हें बचाया है और मैं चाहता हूं कि तुम एवेंजर्स से भी बड़े बनो, हीरोज के हीरो बन जाओ। इसके आगे वो Deadpool को बताता है कि तुम्हारे यूनिवर्स के खत्म होने में अभी हजारों साल तक लग सकते हैं, लेकिन मैंने एक ऐसी मशीन बनाई है जिसकी मदद से तुम्हारे यूनिवर्स को एक चुटकी बजाते ही खत्म किया जा सकता है। इस मशीन का नाम है टाइम रिपर और ये यही मशीन है जिसे हमने ट्रेलर में कैसेंड्रा नोवा को चलाते हुए देखा था। इस मशीन की एबिलिटी है कि ये मैटर और चलो खैर इसकी फिजिक्स आपको आगे बता देता हूँ, काफी इंटरेस्टिंग है और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, इसके बारे में आपको आगे बताता हूँ। सो, यहाँ पर जब Deadpool के ऊपर पैराडॉक्स ये बॉम्ब गिराता है यूनिवर्स खत्म होने वाला, तो यहाँ पर फिर ऑब्वियसली कोई भी वो भड़क जाएगा, Deadpool भी भड़क जाता है और फिर पैराडॉक्स से कहता है ये सब इसीलिए हो रहा है ना कि मैंने Deadpool 2 में इतना जो टाइम ट्रेवल किया था केबल के डिवाइस को लेकर। तो पैराडॉक्स कहता है नहीं, इस वजह से नहीं। वो Deadpool को बताता है कि ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि देखो हर एक यूनिवर्स का, हर एक टाइमलाइन का एक एंकर एंटिटी होती है। बेसिकली ये समझो कि हर एक यूनिवर्स का एक इंपॉर्टेंट बंदा होता है, ये बंदा अगर मर जाए तो वो यूनिवर्स धीरे धीरे तबाह होने लगता है। सो, ये जो लोगन है जो कि मरा था, मैंने आपको ये पहले भी बताया था, ये लोगन इसी Deadpool के यूनिवर्स से आता है और यही इस यूनिवर्स का वो एंकर एंटिटी था, यही वो बंदा था जिसके जिंदा रहने पर ये यूनिवर्स टिका हुआ था और लोगन के मरते ही ये सारा यूनिवर्स धीरे धीरे खत्म होने लगा है और कहीं ना कहीं दूसरे यूनिवर्सेस को भी डिस्टर्ब कर रहा है, ऐसा खुद पैराडॉक्स Deadpool को बताता है। यानी बेसिकली Deadpool का यूनिवर्स खत्म इसलिए हो रहा है क्योंकि लोगन मारा जा चुका है। तो Deadpool सोचता है कि किसी दूसरे यूनिवर्स में जाकर लोगन के किसी दूसरे वेरिएंट को लाकर पैराडॉक्स के सामने पटक देते हैं, पैराडॉक्स इसे फिर से मेरे यूनिवर्स का एंकर बना देगा और मेरा यूनिवर्स फिर से स्टेबल हो जाएगा, बचा रहेगा। और ऐसा सोचते हुए वो पैराडॉक्स की नाक में एक मुक्का देता है और पैराडॉक्स का डिवाइस लेकर वहां से फुर्र हो जाता है। अब उसके बाद वो जाता है अलग अलग यूनिवर्सेस में और भाई यहाँ पर जो गजब के कैमियो हुए हैं, सबसे तगड़ा कैमियो यहाँ पर हुआ है हेनरी कैविल के Wolverine वेरिएंट का। भाई मतलब उसको मैंने देखा फ्रंट से, बैक से, चेहरे से, बॉडी से, हर जगह से एकदम परफेक्ट Wolverine लग रहा था। और उसका था भले ही 10 सेकंड का शॉट, लेकिन जब उसने अपने क्लॉज निकाल के Deadpool को मारा है भाई साहब, मतलब आ, गलत मत समझना, बट इतना स्मूथली तो अपना ह्यूज जैकमैन वाला Wolverine भी क्लॉज नहीं निकालता यार। उसने पहले एक हाथ का निकाला क्लॉ, फिर दूसरे हाथ से क्लॉ निकाला और Deadpool के दिया मिला के छाती में, भाई साहब क्या ही गजब का सीन था। अगर आपने ये सीन देखा है तो आप भी मेरी बात से एग्री करते होगे। हेनरी कैविल ने 10 सेकंड में ये प्रूव कर दिया भाई कि मतलब Wolverine के लिए वो अगले परफेक्ट एक्टर हो सकते हैं, डेफिनेटली हो सकते हैं। उसके बाद Deadpool अलग अलग यूनिवर्सेस में जाता है, वहाँ अलग अलग Wolverine से मिलता है, लिटरली हर एक Wolverine उसको पेल देता है। अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ आती है, मार्वल ने एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी मुझे लगता है मिस कर दी। यहाँ पर Wolverine एक यूनिवर्स में जाता है जहाँ पर Wolverine और हल्क की फाइट होने वाली है। मतलब वो आइकॉनिक फाइट जिसका हम इंतज़ार कर रहे थे, जिससे लेकर हमने होप्स लगाई हुई थी और एक्चुअल में हल्क वहाँ दिखाया भी जाता है। हल्क एंड Wolverine की फाइट शुरू होने वाली थी, बट हमें वो फाइट दिखाई ही नहीं गई। बस हल्क को खड़े हुए दिखाया गया, उसके बाद उसने Deadpool को एक मुक्का मारा, Deadpool चला गया और काम खत्म। मतलब यहाँ पर लिटरली एक बहुत बहुत ही बड़ा मोमेंट मार्वल अचीव कर सकता था। पूरी मूवी में मुझे बस एक चीज़ जो सबसे ज़्यादा अनसेटिस्फाइंग लगी, आपको भी लगेगी डेफिनेटली, वो ये कि मार्वल ने भाई हल्क वर्सेस Wolverine की फाइट का जो परफेक्ट मोमेंट था उसे ऐसे ही जाने दिया। पाँच मिनट की फाइट दिखा देते भाई, ये मूवी बेटर देन परफेक्ट हो जाती। एनीवेज, सो खैर उसे छोड़ते हैं। उसके बाद अलग अलग यूनिवर्सेस के Wolverine से पिटने के बाद Deadpool फाइनली इस Wolverine के पास ठेके में जाता है और उसे ये पसंद भी आ जाता है, क्योंकि इतना थकेला Wolverine था कि इसने Deadpool को देखते ही उस पर इमीडिएटली हमला किया ही नहीं। सो Deadpool इसे लेकर पटक देता है पैराडॉक्स के सामने और फिर पैराडॉक्स कहता है कि वैसे तो मैं किसी भी Wolverine को मना कर देता, बट ये ये तो तुम सबसे घटिया Wolverine को लिया है भाई। जितने भी अलग अलग Wolverine वेरिएंट्स हैं, ये वाला तो सबसे सबसे घटिया है। इसने तो अपनी दुनिया को ही धोखा दे दिया था। अब ये सुनकर Deadpool और चौंक जाता है। तो यहाँ पर पैराडॉक्स कहता है कि तुम्हारे पास एक ही रास्ता है, तुम मेरे कहने के अकॉर्डिंग चलो, तुम्हारा यूनिवर्स अब नहीं बचने वाला है। टाइम रिपर मशीन कुछ ही देर में तैयार होने वाली है। लेकिन तब तक Deadpool और Wolverine पैराडॉक्स पर कर देते हैं अटैक। सो पैराडॉक्स इन दोनों को भेज देता है दी वॉइड में। यहां से ये दोनों आते हैं दी वॉइड में, जहां पर इनकी पहली आइकॉनिक फाइट होती है जिसे हमने ट्रेलर में देखा था। ये फाइट, एक्शन सीक्वेंसेस भाई सब कुछ 20 आउट ऑफ 10 है, 10 आउट ऑफ 10 की तो बात छोड़ो। एंड हाँ, मूवी में जोक्स भर भर के भर भर के हैं, हर 10 सेकंड में कोई ना कोई जोक है। हाँ, अब इतने जोक्स होंगे तो कुछ एक तो थोड़ा बहुत अजीब लगेंगे, क्रिंजी लगेंगे या ज़बरदस्ती के लगेंगे, लेकिन जोक्स भर भर के हैं। आफ्टर that ये लोग जब लड़ रहे होते हैं, इनके लड़ते लड़ते भाई होता है मूवी का दूसरा सबसे बड़ा सबसे तगड़ा कैमियो। एक बंदा आता है, वो ऊपर ऐसे थोड़ा शॉल वॉल डाले था, उसका चेहरा नहीं दिखाई दे रहा था, वो इन लोग को रोकता है लड़ने से, कहता अगर हम आपस में ही लड़ेंगे तो यहाँ से निकल कैसे पाएंगे। आफ्टर that वहां पर आ जाते हैं कैसेंड्रा नोवा के बंदे, और तब वो मिस्टीरियस बंदा अपना फेस रिवील करता है और भाई वो निकलता है क्रिस इवांस, जिसे देखकर फैंस भी यही समझेंगे और इवन फैंस तो फैंस छोड़ो यार, Deadpool भी यही समझता है कि कैप्टन अमेरिका आ गया। और क्रिस इवांस जब मतलब एकदम डायलॉग मारने वाले होते हैं तो Deadpool सोचता है कि अब ये एवेंजर्स असेंबल वाला डायलॉग मारेगा <laughs> और उसके बाद क्रिस इवांस निकलता क्या है, Human Torch. वो बढ़िया Human Torch बन के जल के एकदम ऊपर चला जाता है और पायरो पर अटैक कर देता है। लेकिन भाई यहाँ पर पायरो को इतना पावरफुल दिखाया गया है कि वो Human Torch की पूरी फायर को एब्जॉर्ब कर जाता है अपने हाथ से। उसके बाद कैसेंड्रा के गुंडे इन तीनों को पकड़ लेते हैं और ले जाते हैं अपने अड्डे पर। अब यहाँ पर एक चीज़ ध्यान देने वाली ये है कि रास्ते में Human Torch यानी क्रिस इवांस कैसेंड्रा के बारे में जब Deadpool और Wolverine को बता रहे होते हैं कि यहाँ पर कैसेंड्रा का राज चलता है द वॉइड में, यहाँ पर केवल दो ही रास्ते हैं, या तो कैसेंड्रा की गुलामी करो या फिर अलायत का खाना बन जाओ। सो फिर ये लोग पहुंच जाते हैं कैसेंड्रा के अड्डे पर। यहाँ पर काफी सारे पुराने एक्समैन कैरेक्टर्स रहते हैं, अज़ाज़ल होता है और भी काफी सारे कैरेक्टर्स। सो कैसेंड्रा आती है, यहाँ पर Deadpool कैसेंड्रा से कहता है कि ये जो Human Torch है ना, तुम्हारे बारे में इतना गंदा संदा बोल रहा था, और भाई एकदम Human Torch को फंसवा देता है। मतलब जो जो उसने बोला भी नहीं था इस पॉइंट पर, मूवी के इस पॉइंट पर जो जो उसने बोला भी नहीं था वो वो कि मतलब तुम्हें टकली बोल रहा था, बोल रहा था तुम टकलियों के नरक में सड़ोगी, ऐसा वैसा। भाई पता है कैसेंड्रा क्या करती है, Human Torch की पूरी खाल खींच लेती है और उसको हड्डियों और मांस का एक ढेर बना देती है, मतलब बहुत दर्दनाक मौत देती है उसे। तो भाई क्रिस इवांस का रोल इतनी देर का था <laughs> और Wolverine बोलता है कि तुमने बेचारे Human Torch को मरवा दिया। <laughs> तो ये सब मतलब काफ़ी ज़्यादा फनी था देखने में। आफ्टर दैट कैसेंड्रा जो है अलायत को बुला लेती है, या अलायत पता नहीं अपने आप आ जाता है, जो भी हो। कैसेंड्रा अंदर चली जाती है और अलायत Deadpool एंड Wolverine को खाने वाला था, लेकिन तब तक Wolverine को एक रॉकेट टाइप का डिवाइस मिल जाता है और ये और Deadpool मतलब Deadpool एंड Wolverine उस पर सवार होकर वहां से जाते हैं निकल। और वो रॉकेट जहां पर लैंड करता है वहां पर इनकी मुलाकात होती है पहले तो डॉग पूल से, और डॉग पूल के पीछे पीछे आ जाता है वो लॉन्ग हेयर वाला Deadpool यानी नाइस पूल। वो इन्हें बताता है कि यहाँ पर सैकड़ों Deadpool ऐसे ही घूम रहे हैं। उसके बाद Deadpool एंड Wolverine आगे निकल पड़ते हैं, फिर उनकी लड़ाई हो जाती है रास्ते में और एक दूसरे को मारते मारते दोनों बेहोश हो जाते हैं। वहां से उन्हें एक्स ट्वेंटी थ्री जो कि द वॉइड में थी वो उठाकर ले जाती है और फिर उन्हें मिलते हैं। फिर आते हैं मूवी के थर्ड सबसे बड़े cameos जो कि है इलेक्ट्रा। सबसे तगड़ी एंट्री जो पूरी मूवी में मुझे लगी, सबसे तगड़ी एंट्री ब्लेड की, पुराना वाला ब्लेड, वेस्ली स्नाइप्स का ब्लेड, वो भी वापस आया और भाई उसकी क्या ही एंट्री थी। उसके बाद आता है दी गैम्बिट और ऑब्वियसली एक्स ट्वेंटी थ्री। तो ये चारों भी एक ग्रुप बनाकर रह रहे होते हैं। Deadpool यहाँ पर इनसे कहता है कि हम सब मिलकर कैसेंड्रा पर हमला करते हैं, ब्ला ब्ला ब्ला। उसके बाद फिर ये लोग जाते हैं कैसेंड्रा के अड्डे पर और कैसेंड्रा को मारने का उन्होंने ये तरीका ढूंढा था कि अगर वो कैसेंड्रा के टकले पर जगरनॉट का हेलमेट रख दे तो उसे फिर मारा जा सकता है। तो यहाँ पर एक्स ट्वेंटी थ्री जगरनॉट का सर काट के Deadpool को जगरनॉट का हेलमेट दे देती है, जिसे वो कैसेंड्रा के टकले पर पहना देता है, पहनाने में कामयाब हो जाता है। लेकिन Wolverine क्योंकि चार्ल्स की इतनी इज्जत करता था और उसने अपने यूनिवर्स में चार्ल्स को एक तरह से फेल भी किया था, सो वो कैसेंड्रा को छोड़ देता है ये बोलकर कि मैं तुम्हें चार्ल्स की वजह से छोड़ रहा हूँ, तुम चार्ल्स की बहन हो।
आफ्टर दैट कैसेंड्रा भी उन्हें बख्श देती है और यहाँ पर एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ ये कि ये जो पोर्टल ट्रेलर में दिखाया गया था, बहुत लोग कंफ्यूज थे कि भाई कौन है, क्या है, किसने खोला। सो ये भी रिवील हो गया। कैसेंड्रा खुद बताती है कि दी वॉइड में डॉक्टर स्ट्रेंज का एक वर्जन आया था और कैसेंड्रा ने उसे चार दिन तक तड़पा तड़पा के मारा और उसकी पोर्टल वाली रिंग अपने पास रख ली। यहाँ से वो पोर्टल खोल देती है और Deadpool एंड Wolverine दोनों चले जाते हैं। अब आप यहाँ पर सोचोगे मूवी में इस पॉइंट पर कि कैसेंड्रा तो यार सही निकल गई, चलो पहले इविल थी अब सही हो गई, बट अभी सुनो, अब Deadpool एंड Wolverine वहां आ जाते हैं जहां पर टाइम रिपर मशीन रखी हुई है और कौन सी टाइमलाइन है, वही Deadpool वाली जहां से Deadpool को उठाया गया था। सो पैराडॉक्स की मशीन यहां पर ऑलमोस्ट बनने ही वाली होती है कि पीछे वहीं पोर्टल से कैसेंड्रा आ जाती है और कहती है अब मशीन पर कब्जा होगा मेरा। पैराडॉक्स को पेल देती है, Deadpool Wolverine को उड़ा देती है और वो जाती है सीधे मशीन के पास। और उसका प्लान ये था कि वो द वॉइड को छोड़कर बाकी जितने भी यूनिवर्सेस हैं लगभग सभी को खत्म कर देगी, ताकि आखिर में केवल द वॉइड बचे जहां पर सिर्फ और सिर्फ उसका राज चलता आया है और आगे भी चलेगा। और फिर आते हैं पोर्टल में से सैकड़ों Deadpool, मतलब हमने सोचा था चार पांच आठ दस पंद्रह बीस, भाई लिटरली सैकड़ों Deadpool आ जाते हैं। इनमें से Headpool, lady Deadpool, by the way lady Deadpool का चेहरा रिवील नहीं हुआ, सो ये नहीं पता चला कौन इन्हें प्ले कर रहा था। और पता है ये जो Deadpool आए थे, आप सोचोगे कि ये Deadpool की मदद करने आए थे, नहीं भाई, ये Deadpool और Wolverine को मारने आए थे। सो यहाँ पर Deadpool और Wolverine भयंकर तरीके से इन सारे डेडपूल्स को मार काट देते हैं, बट क्योंकि इनके पास रीजनरेटिव पावर्स हैं तो ये फिर से उठ खड़े होते हैं। लेकिन यहाँ पर पीटर आ जाता है और सारे के सारे Deadpool वर्जन्स भाई पीटर से बहुत प्यार करते थे। पीटर आके कह देता है कि ये भाई मेरा Deadpool है, मेरा दोस्त है, इसको कोई नहीं मारेगा। सारे Deadpool तैयार हो जाते हैं, पीछे हट जाते हैं। ओके, तो Deadpool और Wolverine यहाँ पर बच गए। अब वो जाते हैं पैराडॉक्स से पूछते हैं कि भाई अब मुझे ये बताओ कि इस मशीन को रोकने का तरीका क्या है। पैराडॉक्स कहता है इस मशीन में दो एलिमेंट्स हैं, मैटर और एंटी मैटर। नीचे बेस में जाओ, एक बंदा हो जो मैटर और एंटी मैटर की केबल्स को आपस में कनेक्ट कर दे तो ये मशीन उड़ जाएगी, लेकिन उसके साथ साथ वो बंदा खुद भी खत्म हो जाएगा। वैसे तो Deadpool एंड Wolverine में रीजेनरेटिव पावर्स हैं, बट यहाँ पर फिजिक्स के लॉज के अकॉर्डिंग क्योंकि मैटर और एंटी मैटर एक साथ एग्जिस्ट नहीं कर सकते, सो जो भी बंदा ये पूरा सर्किट बनाएगा, मैटर और एंटी मैटर की केबल को कनेक्ट करेगा, वो बंदा भी यहाँ पर खत्म हो जाएगा। सो, पहले तो Wolverine अंदर जा रहा होता है, लेकिन Deadpool उसे साइड करके खुद अंदर चला जाता है, उसको बाहर लॉक कर देता है। लेकिन मैटर की केबल तो वो पकड़ लेता है, एंटी मैटर की नहीं पकड़ पाता है। और कैसेंड्रा लगभग कामयाब होने ही वाली थी सारे यूनिवर्सेस को खत्म करने में, तब तक वहां आ जाता है Wolverine, जो कि एंटी मैटर की केबल पकड़कर Deadpool का पकड़ लेता है हाथ, और सर्किट हो जाता है वहां से कंप्लीट, जहां से मशीन और साथ ही साथ कैसेंड्रा नोवा भी हो जाती है डिस्ट्रॉय। लेकिन somehow Deadpool and Wolverine they manage to survive. उसके बाद बी फिफ्टीन आ जाती है पैराडॉक्स को कर लेती है अरेस्ट, देखती है कैसा क्या चल रहा है। Deadpool एंड Wolverine को थैंक्स बोलती है, बोलती है कि तुमने यूनिवर्सेस को बचाया है। पीटर को तो मतलब हवस वाली निगाहों से देखती है। After that obviously happy ending. अब यहाँ पर कुछ एक चीज़ें हैं जिन पर मैं अपनी अगली वीडियो में बात करूंगा, कैसे Deadpool and Wolverine Secret War से कनेक्ट करेगी, इसके post-credit scene पर भी मैं आगे बात करूंगा। सो वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब, नोटिफिकेशन कॉल पर डालना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि कॉमिक कॉन पर भी बहुत सारी अपडेट्स आने वाली हैं। सो गाइज बी सेफ, अपना ख्याल रखिए आप। मेरा नाम है Himanshu and I will see you in next one.